इस मानसून में हेयर फॉल बढ़ गया है या बालों का झड़ना टूटना बढ़ गया है, बाल पकना स्टार्ट हो गया है या बाल में जान भी नहीं रहती, बाल बिल्कुल काले देखने में नहीं है, बालों में शाइनिंग नहीं है, आपकी चोटी मोटी नहीं है, पतली हो रही है, आप चाहते हैं कि हमारी चोटी मोटी हो, बाल सिल्की चमकदार और शाइन करते हुए हो, इसके लिए आपके साथ जो टोनर शेयर करने वाले हैं बहुत हेल्पफुल होगा। Hi wonderful people, welcome back to Fatama G1 official. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे, लाइफ के लिए पॉजिटिव भी होंगे, अपना और अपनी फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे। इसके प्रिपरेशन के लिए आपको लेना है Fenugreek यानी कि मेथी दाना। मेथी अपने बालों के लिए कितना बेनिफिशियल है हम जितना भी बताएं उतना कम है। आप इसके बारे में रीड करेंगे, खुद से पढ़ेंगे तो आपको ज़्यादा विश्वास होगा। जी हाँ, बहुत ही फ़ायदेमंद होता है मेथी हमारे बालों के लिए। मेथी हमारे बालों के हेयर फॉल को कंट्रोल करता है, बालों की जड़ों को मजबूत करता है, साथ ही साथ हमारे बालों के हेयर फॉल जितने भी होंगे उसे कंट्रोल करेगा और बालों में जान फूंक देने का भी काम करता है। बाल बहुत ज़्यादा सिल्की, शाइनी, चमकदार भी होते हैं इसके यूज से। किसी भी रूप में इसे यूज किया जाए, टोनर के रूप में, पैक के रूप में या सीरम के रूप में, इसे कुछ भी बनाकर अपने बालों में अगर आप यूज करेंगे तो बहुत ज़्यादा असर करने वाला है, आपके बालों को हर तरह से निजात दिलाने वाला है, हर फ़ायदा हर तरह से ये फ़ायदा ही फ़ायदा देने वाला है। किसी भी प्रॉब्लम को ये दूर करने में ज़्यादा हेल्पफुल होता है। दूसरी चीज़ हमने लिया है काली मिर्च। आप जानते हैं मसालों में काली मिर्च का यूज किया जाता है। काली मिर्च हमारे बालों की ग्रोथ में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती है। ये हमारे बालों की ग्रोथ को बढ़ाते हुए हमारे बालों को पकने से भी रोकती है। आज के मौसम में अगर हमारा बालों का हेयर फॉल बढ़ गया है, हेयर फॉल को सबसाइड करते हुए उसकी ग्रोथ में हेल्पफुल हो, होगी ये काली मिर्च। तीसरी चीज़ हमने लिया है कलौंजी। आपके पास अगर है तो कलौंजी लीजिए, वरना आप सफ़ेद तिल अगर आपके पास हो तो ले लीजिए। हमने कलौंजी का यूज किया है, आप सफ़ेद तिल या ब्लैक तिल जो भी हो उसका यूज कर सकते हैं। इसका बहुत ही अच्छा रिजल्ट आता है इस टोनर में। इस टोनर के यूज से आपके बालों का हेयर फॉल तो रुकेगा ही रुकेगा, आपके बालों की थिकनेस बढ़ेगी, आपके बाल घने होंगे, शाइनी, चमकदार और काले भी होंगे। लंबे समय तक ये पकेंगे नहीं। इसको धीमी आंच पर पका लीजिए। इसे पकते हुए जब पाँच मिनट हो जाए, इसका कलर थोड़ा सा चेंज नज़र आने लगे तो गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। जब गैस की फ्लेम बंद करें तो इसे छान लीजिए। इसके पानी को एक कंटेनर में स्टोर कर लीजिए। इसको छानने के बाद इसके जितने सीड्स हैं इसको फेंकना नहीं है। ये पानी हमारा टोनर के रूप में काम करेगा हमारे बालों में। ये यूज करने से दो से चार महीने इस टोनर को अगर आपने लगा लिया तो आपके बालों की काया बदल हो जाएगी, आपके काया पलट होने का काम करेगा। इस टोनर में आपको रोजमेरी का एसेंशियल ऑयल ले लेना है। अगर पहली बार आप ले रहे हैं तो इसे दस ड्रॉप तक ज़रूर लेंगे। और आप टी ट्री का एसेंशियल ऑयल भी ले लीजिए, वो भी बालों के यूज में बहुत हेल्पफुल होता है बालों की ग्रोथ में। इसको यूज करने से आपके बालों की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होगी। हेयर फॉल को सबसाइड करते हुए आपके बालों में न्यू जान फूंक देगा, न्यू बेबी हेयर आएंगे। अगर छोटे-छोटे बाल आपके निकलते हैं और वो बढ़ते ही नहीं तो उनकी ग्रोथ होने में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। आपके बालों में बहुत ही अच्छी जान आएगी और थिकनेस को बढ़ाते हुए आपके बालों की लंबाई बहुत तेज़ी से बढ़ाता है। ये आपको बालों को बढ़ाने में जितने हेल्पफुल है उतना ज़्यादा जड़ों को भी मजबूत करने में हेल्पफुल होता है। बाद में भी आपके बाल की जड़ इतनी मजबूत होगी कि आपके हेयर फॉल होने की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाने वाली है। इस टोनर को बना लेने के बाद आपको क्या करना है, जितना सीड्स है उसको बिल्कुल नहीं फेंकना, उसे क्या करना, आप अपने बालों में पैक लगाने की तरह भी यूज कर सकते हैं। पीस कर पहले इसे दरदरा सा एक ग्राइंड जार में डालकर इसे पीस लीजिए। बहुत फाइन पेस्ट नहीं बनाना, बहुत बारीक इसको नहीं पीसना है, इसको थोड़ा सा दरदरा मोटा ही पीस लीजिए। तो पीसते समय क्या करेंगे, जो टोनर हमारा है उस टोनर को थोड़ा सा इसमें डाल दीजिए। इस टोनर को डालकर पीसेंगे तो अच्छे से ये पिस जाएगा। दूसरा पानी इसमें बिल्कुल यूज नहीं करना है। उसी टोनर को थोड़ा सा इसमें डालते हुए फिर इसको पीसना है ताकि अच्छे से पिस जाए। बस आपको ध्यान रखना है पीसते समय कि इसको ज़्यादा बारीक ना करें, थोड़ा सा दरदरा पीसें, नहीं तो ये मेथी है फिर छनेगी नहीं और आपका पैक थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा तो ये सीरम नहीं बनेगा। इसलिए इसी टोनर को थोड़ा सा डाल लीजिए, दो तीन स्पून डाल लीजिए, बस ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं। इसी टोनर के साथ इसको ग्राइंड कर लीजिए। थोड़ा दरदरा रहेगा तो छानने में हेल्पफुल होगा, ये छन जाएगा स्ट्रेनर की हेल्प से आसानी से, नहीं चिपचिपा हो जाएगा, थोड़ा गाढ़ा हो जाएगा तो छनेगा नहीं। इसको पीसने के बाद आपको क्या कर लेना है, इसे एक हफ्ते के लिए रेफ्रिजरेटर में स्टोर कर सकते हैं, रूम टेम्परेचर पर भी स्टोर कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। जब आपका ख़त्म हो जाए दोबारा से फिर बना लीजिए। इसे ज़्यादा ना बनाएं क्योंकि ये डीआईवाई है, ये घर की चीज़ें हैं, नेचुरल चीज़ें हैं, ज़्यादा दिन तक बना कर रखेंगे तो ख़राब हो जाएगी क्योंकि इसमें कोई भी केमिकल, कोई मिलावट नहीं होती है। इसलिए ये शुद्धता का एकदम प्रतीक है। आपके पास आप जो चीज़ें अवेलेबल हैं उससे बनाकर जब यूज करेंगे अपने बालों अपनी स्किन में तो आपको लगेगा कितनी शुद्धता है, आप ही इसको जान पाओगे। मार्केट मार्केट की चीज़ें जब ले आते हैं तो उसमें बहुत सारी चीज़ों का मिक्सर होता है, पता नहीं क्या क्या मिलाया हुआ होता है, इसमें केमिकल ज़्यादा होते हैं जो कि नुकसान भी करता है। बालों की सुंदरता के लिए लोग क्या क्या करवाते हैं, हेयर स्पा करवाते हैं, स्मूथनिंग करवाते हैं, स्ट्रेटनिंग करवाते हैं कि हमारे बाल अच्छे हो जाएं। लेकिन ये सब करवाने से मार्केट की जो चीज़ें यूज की जाती हैं आपके बालों पर आप गलत असर हो सकता है, तुरंत नहीं तो बाद में इसका असर गलत होता है, जिससे हेयर फॉल बढ़ जाता है और आपके बालों की जड़ें कमज़ोर हो सकती हैं। इसलिए नेचुरल चीज़ों का यूज करेंगे तो आपके बाल हमेशा के लिए अच्छे बने रहेंगे, इसमें कोई भी केमिकल नहीं होता, इसलिए आपके बाल नेचुरल तरीके से शाइन करते हुए चमकते हुए नजर आएंगे। देखिए पहले के ज़माने में ये चीज़ें नहीं थी, पार्लर नहीं था, स्मूथनिंग, स्ट्रेटनिंग कुछ भी नहीं होता था, फिर भी आपके बाल चमकते हुए होते थे, सबके बाल अच्छे होते थे और सबकी सुंदरता भी अच्छी रहती थी। क्या किसी के सर में बाल नहीं रहते थे? सबके सरों में बाल भी रहते थे। और तो और आपके लोगों के बाल जल्दी पकने लगते हैं, तब के ज़माने में लोगों के बाल जल्दी पकते भी नहीं थे, हेयर फॉल तो होता भी नहीं था। इसलिए आप नेचुरल चीज़ों से केयर किया करें तो इससे आपके बाल और स्किन कभी भी ख़राब नहीं होगी। ये देखिए जब इसको ग्राइंड कर लें तो इसमें जो दरदरा सा भाग निकल रहा है इसको फेंकना नहीं है, इसे भी आप पैक बनाकर यूज कर सकते हैं। इसको छान लीजिए। अब इसमें से जो निकल रहा है इसको सीरम बनाना है हमको अपने बालों में लगाने के लिए। इसे हफ्ते में दो से तीन बार ज़रूर लगाएं। आप ऑयली बालों में भी लगा सकते हैं, ड्राई बालों में भी लगा सकते हैं। अगर आपके बालों में तेल लगा हुआ है तब भी लगा सकते हैं।
देखिए, इसको इस तरह छान लीजिए। छानते समय ध्यान दें, इसको थोड़ा स्पून से दबाते हुए छानें क्योंकि ये थोड़ा गाढ़ा है, तभी अच्छे से छन जाएगा। इसमें से जो निकल रहा है, इससे हम सीरम बनाने वाले हैं। सीरम बनाने के लिए इसमें कुछ चीज़ों को और मिक्स करेंगे, जैसे कि ये और इफ़ेक्टिव बन जाए हमारे बालों की ग्रोथ के लिए। हमारे बालों में इतना इफ़ेक्टिव है कि हमारे बालों की थिकनेस को बढ़ाते हुए लंबाई को तेज़ी से बढ़ाता है। अगर इसको रेगुलर यूज करते रहेंगे तो इसका रिजल्ट इतना अच्छा आता है कि आप अचंभित हो जाएंगे। अगर आपको विश्वास नहीं होगा तो इसका रिजल्ट आपको बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। अब इसमें क्या करना है, हम इसे जब छान लेंगे तो इसमें हमने दूसरी चीज़ लिया है aloevera gel. Aloevera gel क्या करता है, हमारे बालों में शाइन लेकर आता है, जड़ों को मजबूत करता है, बालों को चमकदार बनाता है, हमारे बालों को बहुत जल्दी लंबाई बढ़ाने में हेल्पफुल होता है। अब हमने लिया आलमंड ऑयल। आलमंड ऑयल का यूज हमने इसमें किया, एक स्पून भर के इसमें आलमंड ऑयल आप डाल दीजिए, इससे भी बहुत ज़्यादा इफेक्टिव ये सीरम बनेगा। आलमंड ऑयल हमारे बालों की ग्रोथ में भी हेल्पफुल होता है, हमारे बालों में शाइन देता है, हमारे बालों को पकने से और झड़ने से भी रोकता है। हमने लिया है इसमें अब कैस्टर ऑयल ब्लैक वाला। कैस्टर ऑयल भी आप जानते हैं बालों की थिकनेस में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। न्यू बेबी हेयर को ये ज़्यादा प्रमोट करता है और हमारे बालों की लंबाई तेज़ी से बढ़ाता है। आलमंड ऑयल जितना भी इफेक्टिव है उससे भी ज़्यादा ये हमारा कैस्टर ऑयल इफेक्टिव है। इसके यूज से हमारे बाल बहुत जल्दी बड़े होते हैं और बालों की ग्रोथ बहुत तेज़ी से होती है। इसमें भी हमने लिया है एसेंशियल ऑयल, हमने इसमें पाँच से छः ही ड्रॉप लिया है, इसका ज़्यादा यूज नहीं किया है। इसको भी इसमें डाल लीजिए और क्या करेंगे, इन सबको डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ताकि ये सारी चीज़ें एक दूसरे में एकसार हो जाएंगी, तभी इसका अच्छा रिजल्ट आने वाला है। इसको लगाने का भी सही तरीका आपको आना चाहिए, कैसे इसको लगाना है। कैस्टर ऑयल हमारे बालों की ग्रोथ में इतना ज़्यादा हेल्पफुल है, पर ये इतना गाढ़ा होता है कि अकेले इसको लगाया नहीं जा सकता, इसको किसी चीज़ में मिक्स करके ही लगाया जाता है। इससे हमारे बालों की ग्रोथ होती है, बाल पकने से रुकते हैं, बालों का हेयर फॉल सबसाइड होता है और बाल काले लंबे समय तक रहते हैं, घने भी रहते हैं, काले भी रहते हैं। आप जानते हैं बाल लंबे बालों की चाहत सबको होती है, मेल फीमेल इसे दोनों यूज कर सकते हैं। सबके सर में बाल रहना अच्छी बात है, सब चाहते हैं हमारे सर में बाल रहें। जल्दी से लोग कुछ आज के ज़माने में टकले होने लगे हैं, उनके सर के बाल ही ख़त्म होते जा रहे हैं, बहुत थोड़े से बाल रह जाते हैं, उम्र के पहले ही उनका सर दिखने लग जाता है। इसलिए इन चीज़ों का यूज करते रहेंगे तो आपके सर से बाल गायब होने वाले नहीं हैं, आपके बालों की थिकनेस बरकरार रहेगी, आपके सर में बाल हमेशा रहेगा। बस इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए स्पून की हेल्प से। जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो ये अच्छा रिजल्ट लेकर आएगा। इसको मिक्स करने के लिए आप दो मिनट का टाइम ज़रूर दें, क्योंकि इसमें ऑयल का यूज है और पानी का, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। नीचे लाल रंग का बटन दिख रहा है उसे भी क्लिक कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि अगली नोटिफिकेशन सबसे पहले आप मिले को मिले। जब भी हम फिल्म जब भी हम वीडियो डालें सबसे पहले आप देख पाओ। हमारे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल पर विजिट कर सकते हैं, आपको इस तरह की वीडियो मिल सकती है जो कि आपके बालों और स्किन के लिए हेल्पफुल होगी। इसको लगाने का भी सही तरीका आना चाहिए। आप जब टोनर का यूज करें पहले आप अपने बालों की लेंथ में लगाएं, बालों की लंबाई में लगाएं, बालों की जड़ों में लगाएं। इसके यूज से बालों की जड़ मजबूत होगी तो बालों की ग्रोथ भी तेज़ी से होगी।
और हेयर फॉल भी कंट्रोल होगा। पूरे बालों में लग जाना चाहिए, अच्छे से लगा लें। बालों की जड़ों में आगे पीछे पूरे जा, बालों की जड़ों में जब लग जाए तो बालों की लेंथ में भी लगा लीजिए। पूरे लेंथ में लगाएंगे तो बालों में शाइन होगी, बाल आपके बहुत ज़्यादा चमकदार होंगे, एकदम बेजान रूखे सूखे नहीं होंगे, बाल में बहुत ही अच्छी शाइन होगी। बाल आप इसको बनाते समय ध्यान दें, आप टोनर कितना बना रहे हैं, बहुत कम भी ना बनाएं ना बहुत ज़्यादा। एक हफ्ते से ज़्यादा इसको बना कर ना रखें, एक बार लगाने के लिए एक हफ्ते में, ताकि ये ख़त्म हो जाए। एक बार लगाने में ये ख़त्म ना हो जाए, इतना थोड़ा ना बनाएं, क्योंकि बार बार बनाने में आपको प्रॉब्लम होगी। कोई चीज़ बनाने के लिए टाइम निकालना पड़ता है, बार बार इसे कौन बनाए, इसलिए एक बार बनाएं तो एक हफ्ते ज़रूर रखें, उसे दो से तीन बार हफ्ते में लगाएं। अगर आपको लगाना पसंद हो तो रात में लगाकर सोएंगे तो अच्छा रिजल्ट लेकर आएगा ये, क्योंकि इसे ज़्यादा टाइम मिलेगा तो अच्छा रिजल्ट लाएगा। अगर आप लगाते ही तुरंत इसको धुल लिए तो अच्छा रिजल्ट नहीं आएगा। अगर आप रात में लगा कर नहीं सो सकते हैं तो इसे बाल धुलने से दो से तीन घंटे पहले लगाएं, अपने बालों में बन बना कर छोड़ दें, इसको लगा रहने दें। तो बालों को शैम्पू कर लें, किसी माइल्ड शैम्पू से ही वॉश करें, नॉर्मल पानी से वॉश किया करें। कभी आप गर्म गुनगुने पानी का यूज बालों में ना किया करें, इससे आपके बाल हेयर फॉल बढ़ जाएंगे अगर घर में या गुनगुना पानी रहा तो। इसलिए बालों की लंबाई बढ़ाने में बहुत ज़्यादा ये टोनर हेल्पफुल है और ये सीरम भी। आप पहले टोनर का यूज करेंगे, फिर इसके ऊपर सीरम का भी यूज करेंगे। इन दोनों को जब यूज करते रहेंगे चार से छः महीने में आप देखेंगे आपके बालों में बहुत ही अच्छी चमक लेते हुए आपके बालों की लंबाई बहुत ज़्यादा बड़ी हो गई है। इस तरह आप लगाते हुए किसी भी नेचुरल चीज़ का यूज करते रहेंगे तो आपके बालों में कोई भी प्रॉब्लम आने वाली नहीं है। और तो आप मैजिक देखेंगे अपने बालों में कभी भी आपके बालों की लंबाई इतनी नहीं रही होगी जितनी इसके लगाने से हो जाएगी। लगाने के बाद दो मिनट तक मसाज करें ताकि इसका जितना इफेक्ट है आपके बालों के जड़ों में ऑब्जॉर्ब हो जाए। तब इसे बन बना कर छोड़ दीजिए दो से तीन घंटे के लिए, तब इसे वॉश करें। वरना इसे अगर आप लगा सकते हैं तो रात में ही लगाएं तो ज़्यादा अच्छा होगा। हम सजेस्ट करते हैं कि इसे रात में लगाकर बन बना कर सो जाएँ तो सुबह अच्छा रिजल्ट आएगा। आज की वीडियो इतनी ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।